केजिबादी वो आज के वारा अपने विक्रम जीदिया के साफ दो संदोता हुआ था इस पास को लगत भाया जाना है विक्रम जीदिया के सब्सक्राफ आरोग आज भी जादे चन्नीजी ने कहा कि केजिबाद आपको अब कॉंपर पाभी मांग लेते हैं वो कैबे बात सुबह से शाम तक वो केवल मेर कोई गालियां देते हैं आज कल वो रात को सो भी नहीं पा रहे हैं वो रात को सोते हैं आख बंद करते हैं जैसी आख बंद करते हैं उनके सपने में मैं भूत की तरह आता हूं और फिर वो एकदम से अचानक दर्के उठे जाते हैं जितने प बयान चन्नी साब कर रहे हैं, उससे तो यही लगता है कि काफी दूनों से सोई नहीं है, काफी दूनों से उनको अराम की सक्त जरूरत है, इसलिए वो बेतो के बयान 24 गंटे मेरे खिलाफ करते रहते हैं. वो पिछले साथ साल से यही कह रहे हैं, बीजेपी की B team है, आरेसस की B team है, इनकी C team है, हाई रहे, मर गए रहे, केजरीवान हमारे वोट ले गया रहे है, वो रोते रहेंगे, धिरी दिरे खतम हो जाएगी कॉंगरेस. देखिए, आज पंजाब के अंदर पिछले 5 साल में और खास कर पिछले 3-4 महीने में जो घटनाएं घटी हैं, उससे एक बड़ा प्रश्न खड़ा होता है, कि क्या कॉंगरेस पंजाब को, पंजाब के लोगों को सुरक्षा दे सकती है, एक तरफ जहां आम पंजाबी अपने आपको सुरक्षित महसूस कर रहा है, महिलाओं के खिलास बहुत सारी वारदाते हो रही हैं, आम जनता के बीच में क्रिमिनल अपरादिक घटनाएं बढ़ी हैं, दूसरे त प्रधानमंत्री की सुरक्षा में सिक्यूरिटी ब्रीच हुआ, प्रधानमंत्री की सुरक्षा देश की सुरक्षा है, उसके उपर राजनिती नहीं होनी चाहिए, उसके उपर दोनों तरफ से राजनिती हुए, मैं उदर भी, दोनों तरफ से उन्होंने राजनिती की, आहम हमने केंदर सरकार के साथ सहयोग करके जैसे करोना का मामला था सब लोग आप जानते हैं कि किस तरह से हमने केंदर सरकार के साथ सहयोग करके दिल्ली को करोना से बचाया यहां भी जब भी सुरक्षा की राष्ट्रे सुरक्षा की बात होगी हम केंदर के साथ मिलके एक टीम की तरहे देश की और पिंजाब की सुरक्षा करेंगे दूसरी चीज बॉर्डर से नशा आ रहा है बॉर्डर से टिफिन बॉंब आ रहे हैं बॉर्डर से ड्रोन आ रहे हैं इन में बहुत सारी घटनाओं के पीछे कोई न कहीं रिश्वत खोरी होती है भ्रष्टाचार होता है हमने देखा जब बॉंबे बॉंब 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 ब्लास्ट हुए थे तो कस्टम के कुछ अधिकारी बिके थे जिसकी वज़ेसे आर डियेक्स हमारे देश के अंदर आया था यहां भी कहीं न कहीं प्रचार होता है जिसकी वजय से नशा इंटर करता है पिंजाब के अनदर जिसकी वजय से यह सारी चीज़ें इंटर करती है। आहम आदमी पार्टी अकेली कट्टर इमांदार पार्टी है। इमानदार पार्टी आएगी तो नशाना बंद होगा और बॉर्डर सुरक्षित होगा कितने लिकर शॉक्ष है उनसे पूछना जड़ा दिल्ली में जो नई लिकर पॉलिसी आई है उसके पहले साड़े आठ सो दुकाने थी आज दिल्ली में साड़े पांसो छे सो दुकाने है तो तीन सो दुकाने तो कमी हुई है फिर वो कैसे कह रहे हैं कि दिल्ली वो कुछ भी बोल देते हैं और बीजेपी तो जूट पहलाने की मशीन है मैं उनसे अगली बार वो ये कहें तो उनसे ये पूछना कि दिल्ली के अंदर तो दारू एक नंबर में बिक्ती है गुजरात के अंदर तो पूरा ड्राई स्टेट है खुले आम दारू की नदियां बहरे गया है उस इल्लीगल दारू का पैसा किस के पास जाता है गुजरात के अंदर जो इल्लीगल दारू बिक्ती है उन्होंने प्रोहिबिशन किया हुए गुजराते में जो इल्लीगल दारू बिक्ति है उसका पैसा किसके पास जाता है अगर की पूरी कॉंग्रेस पार्टी सरकस बनी हुई है जैसा कल भी मैंने भी बोला था भगवंतमान जी ने भी बोला था एक बहुत बड़े नेता हैं उनका बेटा एक और सीट से लड़ा है कॉंग्रेस को हराने के लिए और वो नेता जो है वो अपने बेटे के लिए कॉंग्रेस को हराने के लिए प्रचार करने जा रहे है चन्ली साहब है उनका भाई दूसरी सीट से लड़ा है कॉंग्रेस को हरा और दूसरे तरफ जब आप आमादमी पार्टी की तरफ देखो तो एक अच्छी सुनियोजेत, सिस्टेमाटिक परिवार टीम नजर आती है, उपर मैं हूं, पंजाब में भवंत मानें, नीचे हमारे कैंडी डेस जुना गड़ रहे हैं, घर घर जाके लोगों को पंजाब की की बात कर रहे हैं, जिस घर में प्यार होता है, महबबत होती है, वो ही बरकत करता है, जहां इतने लड़ाई जगड़े होते हैं, वो तो परिवार बिखर जाता है। कैप्टेन अमरिंदर साब जब CM थे, तीन-तीन-चार चार जिन तक गांधी परिवार के वेटिंग रूम में बैठे रहते थे, हफ़ते में तीन-चार गेड़े तो उनके लगी जाते थे दिल्ली के, कोई भी छोटे से छोटा निरने हो, वो दिल्ली उनको जाना पड़ता हाई कमांड के बास, आज चन्नी साब जो है, हफ़ते में पांसात बार तो चली जाते हैं दिल्ली, सिद्धु साब 24 गंटे दिल्ली बैठे रहते हैं, ये सारी कैबिनेट उनकी दिल्ली बैठी रहती है, पिछले चार मेने में आप मिर को ये बताओ, भगवनतमान कितनी बा लेकिन, अब अगर हमने दिल्ली में स्कूल बनाए, अस्पताल बनाए, ये ठीक है, बिजली ठीक है, हम तो चाहते हैं कि सारे देश के लोग इससे सीखें, अगर हमने स्कूल अच्छे कर दिये, तो बीजेपी का कोई मुख्यमंतरी मुझे कह दे, मैं हम उनको सिखा देंग और उनको सिखा दे, तो बगवन टमान हमारा ही है, उसको तो बताइएंगे जाये न कैसे किहे, वैसे बगवन टमान भन आज़े चोंग अच्छे काम करेगा, वह हम सीख के दिल्ली में करेंगे, देश की बात है, पूरे देश में कहीं किसी भी कोने में कोई अच्छा काम हो सब को सीख के करना चाहिए उसमें क्या बात है तीन महीने का काम तो सारे देख रहे हैं टीवी पे कितनी नोटों की गडियां कैसे गिन रहे हैं लोग वो तो लोगों ने देखा है कि ट्रांस्फर पोस्टिंग में रेता चोरी में इन्होंने सारे रेकॉर्ड तोड़ दिया गिन्नीस बुक वाली कंसीडर कर रहे हैं अभी इन्होंने तो 11 दिन में सारे पुराने रेकॉर्ड तोड़ दिया साड़ा हरेक प्रोग्राम देखणते साड़िनाल जुडनले सस्क्राइब करो बन्नेरा टीवी आते नोटिफिकेशनले बेल आइकांते क्लिक करो